हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SSCB में। सो गाइस, जो मेरी प्रीवियस वीडियोस थी IB की, तो वहां पे बच्चों के बहुत सारे क्वेश्चंस थे। उनमें से एक क्वेश्चन ये था कि सर ACIO की वैकेंसीज कब आएंगी। देखो यहाँ पे कब कब वैकेंसीज आई हैं, कितनी कितनी वैकेंसीज आई हैं, कब कब उसका एग्जाम हुआ है और कब ये जो प्रक्रिया थी ये बहुत जल्दी होना शुरू हो गई। क्योंकि आपने देखा होगा जो IB का पेपर हुआ था इस बार का, वो इतनी जल्दी होगा कि बच्चों को एक्सपेक्ट ही नहीं था कि यहाँ पे जनवरी में फॉर्म आ रहे हैं, एक महीने का टाइम मिल रहा है और यहाँ पे आपका प्री हो जा रहा है। सर सात दिन पहले आप बताते हो हमको, सत्रह सत्रह मार्च को आपने बताया कि तेईस मार्च से पेपर होगा, ठीक है। तो बच्चों के तो बाईस बाईस तक तो यहाँ पे एडमिट कार्ड आए थे। बच्चों को, बच्चों ने मुझे बताया है, बच्चों को पूरा का पूरा पता है कि सर यहाँ पे एक दिन पहले भी एडमिट कार्ड आया है हमारा। ओके, तो यहाँ पे आपको ये जानना जरूरी है कि कब इसके फॉर्म आएंगे, कब इसके फॉर्म आए थे, कितनी वैकेंसीज थी और कब आ सकता है। ये मैं आपको बता सकता हूँ। ये वाला जो मैंने रिसर्च करी है अभी तक, वो सब जो मेरी रिसर्च है वो मैं आपके सामने ला रहा हूँ और सारी की सारी चीजें मैं आपको ऑफिशियल दिखाऊंगा। ऐसा इसमें कुछ भी नहीं होगा कि आपको अनऑफिशियल दिखाऊं कि सर ये तो ऐसा है ही नहीं कहीं भी। ये आप सारा का सारा एमएचए की वेबसाइट में जाकर आप देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, सबसे पहले 2014 में देखो, 2014 और 2017 ये दोनों ही मैंने भी दे रखी है। 2014 में तो मैं प्री क्लियर करने के बाद मेंस यहाँ पे नहीं हो पाया था, लेकिन यहाँ पर मेरा मेंस भी हुआ था। ओके, तो यहाँ पर इसलिए मैं आपको अपना एक्सपीरियंस भी बताऊंगा। तो 2014 और 2017 ये आप देख सकते हो। यहाँ पर 2014 में जो वैकेंसीज थी 750 थी, पेपर यहाँ पे ऑफलाइन होता था और ये एक ही एक ही दिन होता था पेपर, 22 फरवरी 2015 में। अब आप यहाँ पे देखोगे 2017 में, 2017 में वही चीज फॉलो हुई तो 2020 में इन्होंने फॉलो करी। देखो यहाँ पे 2017 में 1430 वैकेंसीज थी, ठीक है। 2017 की बात बता रहा हूं मैं यहाँ पे आपको। टीयर वन इनका 15 अक्टूबर 2017 को हुआ था, टीयर टू 25 फरवरी 2018 में हुआ था और इंटरव्यू में आपका 28 मई से 10 जून के बीच में हुआ था। और 2018 के लास्ट लास्ट में इसका रिजल्ट निकल भी गया था और ये आज की डेट में इनकी पांच छह साल सात साल की सर्विस भी हो चुकी है। 2020 का देखो, इसका जो प्रोसीजर है ना वो लेट हो गया। क्यों हो गया मैं आपको बताता हूं। इसका जो रिजल्ट आया था, इसका जो रिजल्ट आया था ना, ये आपको कब मिलेगा? आपको अप्रैल के आसपास का रिजल्ट मिलेगा। आपको इसकी रिजल्ट की भी मैं Notification दिखाऊंगा, रिजल्ट का भी Notification दिखाऊंगा आपको, ताकि लगेगा कि हाँ सर रिजल्ट आ चुका है। बहुत से बच्चे ये बोलते रिजल्ट नहीं आया सर, इसका रिजल्ट आ चुका है, इसका जिन्होंने इंटरव्यू दिया था उन सभी का रिजल्ट आ चुका है। तो देखो यहाँ पे 2000 वैकेंसीज थी। अब कुछ बच्चे ये बोलेंगे सर 2022 में ना एक ACIO की वैकेंसी आई थी, तो मैं बता देता हूँ 2022 में जो IB ACIO की वैकेंसी आई थी ना, वो वाली नहीं थी, वो टेक्निकल वाली थी, टेलीकम्युनिकेशन था उसमें कुछ, उसमें सिंपल ग्रेजुएशन नहीं मांगा था।
वो खुद टेक्निकल की थी वो। ACIO Grade II technical भी होता है और एक जर्नल होता है, इसे हम एग्जीक्यूटिव बोलते हैं। आप लोगों ने एग्जीक्यूटिव वाला फॉर्म भरना है, ओके। तो यहाँ पे देखो टीयर 1 18 से लेकर 20 में हुआ था, ओके, 18 19 20 3 दिन हुआ था। टीयर 2 ये 25 जुलाई में हुआ था आपका 2021 में। टीयर 2 उसका लिखने वाला था, डिस्क्रिप्टिव होता है, उसकी पूरी की पूरी जानकारी दे दूंगा मैं आपको, मैंने पूरा का पूरा वो लिखा हुआ है, तो मैं आपको बता दूंगा कैसे उसमें मार्क्स लेके आने। पहले तो यहाँ पे प्रोसीजर समझ लो पूरा का पूरा। इंटरव्यू मार्च यानी कि 2 मार्च से 30 31 मार्च के बीच में ये इसके चले थे यहाँ पर, तो ये आपने ध्यान देना, इंटरव्यू इसका जल्दी हो गया था। लेकिन मैं बताता हूँ इसका प्रोसीजर लेट क्यों हुआ, ड्यू टू कोविड। नहीं तो आप देखोगे, वैसे भी मैं आपको बताता हूँ जो 2020 वाला जो ये फॉर्म आया था ना, ये निकला ही दिसंबर में था, ठीक है। अब आप समझोगे 9 जनवरी तो इसकी लास्ट डेट थी फॉर्म भरने की, 9 जनवरी दो हजार, दो हजार इक्कीस, 9 जनवरी 2021 तो इसकी फॉर्म भरने की लास्ट डेट थी। तो हम इस फॉर्म को 2021 भी बोल सकते हैं, क्योंकि जब फॉर्म भरने की लास्ट डेट 2021 है तो हम इसको, अ, IB ACIO 2021 बोल सकते हैं। अब यहाँ पे गैप देखो आप, अब यहाँ पे मैं इसको पूरा मिटा देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे ना आप गैप देखो एक बार, जब आप यहाँ पे गैप देखोगे तो आपको दिख जाएगा कितने कितने साल का है। यहाँ पे आप गैप देखोगे 3 साल का, ठीक है। तो यहाँ पे आप गैप देखोगे 4 साल का, क्योंकि 2021 ही मान लो इस भर्ती को, ओके। अब यहाँ पे आठ, देखिए 18 19 20 21, 4 साल का। अब आपका यहाँ पे आ गया 2023। अभी 2022 में इसका फाइनल रिजल्ट निकला है, 2022 में इसका फाइनल रिजल्ट निकला है, कब? अप्रैल में निकला है। तो क्या आप इसकी भर्ती कब एक्सपेक्ट करोगे, कब एक्सपेक्ट कर सकते हो, मुझे कमेंट में लिख के बताना, फिर मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। देखो सैलरी कितनी होती है, बहुत से बच्चों का सर रहता है सैलरी, सैलरी बहुत अच्छी है। सेंट्रल गवर्नमेंट में लेवल 7 होने का मतलब है 50,000 से ऊपर आपकी सैलरी आएगी। और हाँ, IB में एक महीना एक्स्ट्रा मिलता है। सैलरी क्यों मिलता है बता देता हूं, क्योंकि इनको छुट्टियों में ही वर्क करना पड़ता है। अगर यकीन नहीं होता तो यहाँ पे देख लो, cash compensation in lieu of duty performed on holiday subject to a ceiling of 30 days. अब आपने मान लो 60 दिन छुट्टियों में काम करा, 60 संडे काम कर लिया और 60 कई जो त्योहार थे सब में 60 दिन हो गए, लेकिन तनख्वाह आपको 30 दिन की मिलेगी। बहुत सारे यूट्यूब चैनल आपको बहुत गलत सी सूचनाएं देंगे कि ये सब होता है। मैं अभी किसी का एक देखा था वीडियो, वहां पे उन्होंने बोला कि ये सीजीएल जैसा पेपर होता है। तो आप समझ सकते हैं कि कितना मिसलीड करा जा रहा है आप लोगों को, ठीक है। ये चीजें हैं, सारे के सारे Notification से मैंने स्क्रीनशॉट ले रखा है, Notification से स्क्रीनशॉट है, कुछ ऐसा नहीं है कि मैं लिख रहा हूं किसी वेबसाइट से दिखा रहा हूं, नो, Notification का स्टेटस है। अब देख लो यहाँ पे लेवल 7 का मतलब आप ये मान लो भाई 60,000 तो आपको अलाउंस अलाउंस लगाकर देखो यहाँ पे स्पेशल सिक्योरिटी अलाउंस तो 20% आपको मिलेगा ही ग्रेड बेसिक पे का। अब बेसिक पे, बेसिक पे मैं समझाऊंगा नहीं, मुझे तो पता है अच्छे से, लेकिन मैं आप लोग को पूरा बता नहीं सकता हूँ। यहाँ पे उसका मेथड अलग होता है, क्योंकि उसमें डिपेंड करता है कि आपकी पोस्टिंग कहां पर हुई है। पोस्टिंग के हिसाब से आपका डीए बनेगा, यानी कि डीएलएन अलाउंस जिसे हम बोलते हैं महंगाई भत्ता, उसके हिसाब से आपकी जो बेसिक पे होती है उस बेसिक पे में आपका डीए लगता है। डीए के बाद आपका यहाँ पे सिक्योरिटी अलाउंस, उसके बाद यहाँ पे आपका 30 डेज सीलिंग वाला, ये तो अलग से मिलेगी तनख्वाह जो आपका जब आपका फाइनेंशियल ईयर एंड हो जाएगा।
ये वाली जो सैलरी होती है ना, इसमें एचआरए डिपेंड करता है आपकी टीयर वन है, टीयर टू है, टीयर थ्री है। एरिया देखा जाता है, हार्ड एरिया है, प्लेन एरिया है। देखो जो सिक्योरिटी फोर्सेस होती है ना, उनके तनख्वाह तो पर डिपेंड करती है। पीस और सीआई एरिया, सीआई एरिया भी बोल सकते हो आप इसे, आप अल्टीट्यूड एरिया भी बोल सकते हो उसको, हाई अल्टीट्यूड एरिया भी बोल सकते हो। लद्दाख में सैलरी, सिपाही की सैलरी अफसर जितनी हो जाती है, क्यों हो जाती है? क्योंकि उसको हाई अल्टीट्यूड का अलाउंस मिलता है। तो यहाँ पर मैं सैलरी ज्यादा डिस्कस नहीं करूंगा, सिक्सटी प्लस मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। ग्रेजुएशन मांगा है सिंपल, आपने चाहे बीए करा है, बीएससी करा है, बीकॉम करा है, बीटेक करा है, किसी भी ग्रेजुएशन या उसके समकक्ष कोई भी आपकी चलेगी, और आपका तैंतीस परसेंट भी होगा तो भी आप इस फॉर्म को भर सकते हो, ठीक है। एज लिमिट क्या है? अट्ठारह से सत्ताईस मांगा गया है। पांच साल का एससी एसटी के लिए, तीन साल का ओबीसी के लिए यहाँ पे रिलैक्सेशन दिया है, तो ये आप यहाँ पे ध्यान देना, अठारह से सत्ताईस है। अब स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन दे रहा हूं मैं, अभी एक कोई वीडियो देख रहा था तो वहां पे उन्होंने बोला था कि पच्चीस नंबर की क्वांट, पच्चीस नंबर की रीजनिंग, पच्चीस नंबर की इंग्लिश, पच्चीस नंबर की जीके आती है। नहीं आती है, नहीं आती है। देख लो यहाँ पे सेम वही प्रोसीजर है जो ऐसे का है। सिक्योरिटी असिस्टेंट का अभी आप लोगों ने पेपर दिया, मैंने इतनी सारी वीडियोस बनाए, सेम वही प्रोसीजर है। देखो यहाँ पर ये आपको दिख रहा है पांच पार्ट्स में डिवाइड होगा, बीस क्वेश्चन होंगे पर पार्ट के, कौन कौन से? General awareness, quant, reasoning, English और जीएस। सेम वही है जो ऐसे का था। एक घंटा आपको इसमें भी मिलने वाला है, साठ मिनट, और यहाँ पे आपके हंड्रेड क्वेश्चन। ओके, ये चीजें हो गई यहाँ पे आपकी। टीयर टू, टीयर टू में आपका डिस्क्रिप्टिव जिसे हम बोलते हैं लिखने वाला पेपर, यहाँ पे क्या होता है देखो, ऐसे लिखना होगा आपको तीस मार्क्स का। ऐसे कोई भी करंट का जो टॉपिक होगा उसको पढ़ के चले जाना, आप जो पढ़ के जाओगे वो आएगा, ये डिपेंड नहीं करता। जब मैंने दिया था तो वहां पे वुमेन एम्पावरमेंट पे आया था, वहां पे वैसे चार पांच आए थे, चार पांच में से मुझे एक में लिखना था, मैंने वुमेन एम्पावरमेंट में लिखा क्योंकि मैं उसको अच्छे से तैयार करके गया हुआ था, ठीक है। तो ये आपने ध्यान देना। डिजिटल इंडिया पे काफी, डिजिटल इंडिया पे भी ज्यादा फोकस करा था उन्होंने, एंटरप्रेन्योरशिप पे भी काफी फोकस करके रखा हुआ था उन्होंने। अब यहाँ पे इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन है एक, और precise writing, precise writing simple आया था कि आपको एक स्टोरी दे दी थी उन्होंने, उस स्टोरी को आपने समरी में लिखना था। समरी का मतलब होता है कि पचास, जैसे पांच सौ वर्ड में आया था कि जैसे ये आपको पांच सौ वर्ड का एक पैराग्राफ मिल गया, उसको आपने हंड्रेड या टू हंड्रेड वर्ड्स में, मैक्सिमम मेरा तो टू फिफ्टी वर्ड्स था, टू फिफ्टी वर्ड्स में आपने उसको क्या करना है, प्रिसाइज करना है, छोटा करना है। ओके, तो ये आपने यहाँ पे ध्यान देना है। ये भी आपका एक घंटे का होता है, पचास मार्क्स का होता है। इसमें आपको थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स लाने जरूरी होते हैं। अब जो बच्चा तैयारी करता है उसके तो खैर चालीस पैंतालीस आ जाते हैं, और इसमें इंटरव्यू होता है हंड्रेड मार्क्स का। अब मैं आपको बता दूं, ऐसे में तो क्या होता है सिक्योरिटी असिस्टेंट में कि पेपर वन प्लस इंटरव्यू के मार्क्स जुड़ते हैं। इसमें जो पेपर टू होता है वो सिर्फ क्वालिफाई होता था, ऐसे की बात कर रहा हूं। लेकिन अगर यहाँ पे मैं IB ACIO की बात करूं, ACIO की बात करूं तो यहाँ पे पेपर वन प्लस पेपर टू और प्लस इंटरव्यू भी आपका जुड़ता है, यानी कि सौ मार्क्स आपके प्री के ठीक है, 50 मार्क्स का आपके किसके, मेंस के, और यहाँ पे 100 मार्क्स आपके किसके हो जाएंगे, इंटरव्यू के। तो 250 मार्क्स में से आपकी मेरिट लगेगी। ये भी चीज मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूं। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि आपका जो भी परफॉर्मेंस था, पहली बात तो नॉर्मलाइजेशन होगा, बच्चे कमेंट में लिखेंगे मुझे पता है अभी कि सर नॉर्मलाइजेशन होगा या नहीं होगा, तो नॉर्मलाइजेशन जरूर होगा। टीयर 1 में जो भी बच्चे शॉर्टलिस्टेड होंगे टीयर 2 के लिए, उनको वैकेंसी के 10 गुना रखा जाएगा। जैसे मान लो 2000 वैकेंसीज थी, ठीक है, तो यहां पर इंटू 10 कर दो, यानी कि 20,000 बच्चों को सेलेक्ट करा जाएगा टीयर 2 के लिए। समझ में आ गया। अब टीयर 2 भी हो गया। अब यहां पर वैकेंसी का 5 गुना, तो 2000 इंटू 5, तो यानी कि कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा यहाँ पे आपका 10,000। तो यहां पर आप ध्यान देना कि यहां पर जब इंटरव्यू के लिए सेलेक्ट करे जाएंगे बच्चे तो 5 गुना, यानी कि 2000 वैकेंसीज थी तो 2000 बच्चों को इंटरव्यू के लिए सेलेक्ट किया था। और लास्ट में कितने सेलेक्ट होंगे, लास्ट में तो एक वैकेंसी का एक ही सेलेक्ट होगा, यानी कि 2000 ही सेलेक्ट होंगे। तो 10 गुना और, अ, 5 गुना, आप लोग ध्यान देना कि 10 गुना के हिसाब से आपने यहाँ पे मेहनत करनी है। चलो अगला यहाँ पे समझ लो आप, ये देखो सिंपल लिखा हुआ है, बहुत से बच्चे कमेंट करेंगे सर इसमें टीयर 2 क्वालिफाई नहीं होता, टीयर 3 क्वालिफाई नहीं होता। ये आपके सामने है ऑफिशियल Notification. ऑफिशियल Notification देख रहे हो आपके टीयर 1, टीयर 2 और टीयर 3, जो यानी कि एक तरीके से इंटरव्यू होता है, इसमें जो जितने भी आपके मार्क्स आएंगे इसी बच्चे को फाइनल सिलेक्शन दिया जाएगा। यहाँ पे कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि आपको क्वालिफाइंग होगा। ये आपका रिजल्ट है, final result of ACIO Grade II executive exam 2020। ठीक है, देखो यहाँ पे सिंपल इन्होंने लिखा हुआ भी है कि भाई ऑनलाइन एग्जाम हुआ था, 1 घंटे का हुआ था, 18 से लेकर 20 तक। ओके, अब यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे जो सब्जेक्टिव यानी कि जो टीयर 2 हुआ था ये हुआ था आपका 25 जुलाई। फिर यहाँ पे आपका इंटरव्यू हुआ था मार्च 2 से मार्च 31। और मैं आपको बता देता हूं, पहले मेरा जो इंटरव्यू था वो जनवरी में था, लेकिन इसको 2-3 महीने और डिले कर दिया। जो बच्चों का इंटरव्यू था उनको पता होगा कि सर हाँ सर आप सही बोल रहे हो। तो यहाँ पे देखोगे आप मार्च 2 से मार्च 31 तक इनका यहाँ पे इंटरव्यू था। तो उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे कि इनका आप यहाँ पे अप्रैल, ये जो आप अप्रैल देखोगे ना, अप्रैल 2022 में यहाँ पे इसी के एक महीने बाद रिजल्ट भी आ गया था। तो ये देख रहे हो आप, ये रिजल्ट है। ओके, 2000 बच्चों का यहाँ पे ये रिजल्ट आया था। अब मैं आपको बता देता हूं, देखो IB ACIO का लेट बहुत हुआ था, कब का, 2021 वाला, क्योंकि कोविड वाला टाइम था। अब 2022 में जाकर ये भर्ती पूरी हुई। अब 2023 में क्या हुआ, 2023 के जनवरी में आप देखोगे कि आपका, कि आपका यहाँ पे क्या हुआ था, आपका ऐसे भर्ती आ गया था। ठीक है, अब क्या होगा 2023 के लास्ट लास्ट में, यानी कि दिसंबर या फिर आप बोल सकते हो अक्टूबर नवंबर भी आप मान सकते हो कि आपको यहाँ पे ACIO का देखने को मिल जाएगा। इसी साल प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दो, वीडियोस इसकी मैं लाता रहूंगा, जॉब प्रोफाइल में इसकी लाता रहूंगा। कैसी वीडियो आपको चाहिए मुझे कमेंट में जरूर बताना। इसका अगर Previous Year Question चाहिए, पूरा का पूरा सॉल्यूशन पूरे के पूरे पेपर का, 100 नंबर का पेपर आता है वो पूरा का पूरा मैं आपको दे दूंगा इजीली, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक है, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।